चलिए दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं approximate method of analysis in structural analysis. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जो है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बेसिकली कुछ इंट्रोडक्शन बता देता हूँ कि actually approximate method of analysis का यूज किस कंडीशन में हम लोग करते हैं जो है। चलिए दोस्तों, मैं आपको इंट्रोडक्शन फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बता देता हूँ जो है कि अप्रोक्सीमेट मेथड का यूज़ कहाँ किया जाता है जो है। Approximate method of analysis का use in case of multi storey frames of degree of indeterminacy is very high. जहाँ पर डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेंसी जो काफ़ी ज़्यादा होगा, वेरी हाई होगा जो है, वहाँ पर हम लोग Approximate method of analysis का यूज करते हैं जो है। दोस्तों, डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेंसी करने का ये मतलब है जो number of equation of static equilibrium for the analysis of the structure is known as the degree of static indeterminacy जो है। कहने का मतलब दोस्तों, अगर स्टैटिक इक्विलिब्रियम कंडीशन जो है अगर बहुत ज़्यादा होगा जो है तो वहाँ पर हम लोग Approximate method of analysis का यूज़ करते हैं। वैसे कंडीशन में दोस्तों हम लोग जो है the solution of slope deflection method, moment distribution method, column analogy method, Kani's method is ruled out जो है। तो दोस्तों हमारे पास बहुत सारा मेथड है, स्लोप डिफ्लेक्शन मेथड है, मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड है, कॉलम एनालॉजी मेथड है, कानिज मेथड है, जो बहुत सारा मेथड है जो स्ट्रक्चर के एनालिसिस के लिए जो है। लेकिन इन केस ऑफ डिग्री जहाँ पर जो है हाई हाई इनडिटर्मिनेंट होगा स्ट्रक्चर होगा जो है, वहाँ पर दोस्तों हम लोग Approximate method of analysis का यूज़ करते हैं जो है। क्योंकि दोस्तों अगर वहाँ पर अगर मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन या डिफ्लेक्शन मेथड यूज़ करते हैं तो आपको ज़्यादा कंप्यूटेशन का ज़रूरत होगा, because it needs more computation method जो है। अगर आप स्लोप डिफ्लेक्शन यूज़ करते हैं या मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन जो है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा कंप्यूटेशन का ज़रूरत होगा जो है। तो इसीलिए सबसे ईजी वे में आप Approximate method of analysis से जो है आप ईजिली सॉल्व कर सकते हैं जो है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ जो है एग्जाम्पल में जो कि किस तरह के किस तरह के स्ट्रक्चर में जो हम लोग अप्रोक्सीमेट करते हैं जो है। जैसा कि मैंने बताया था in case of multi storey frame जो है, अब देख सकते हैं यहाँ पर एक मल्टी स्टोरेज फ्रेम का जो है हम एग्जांपल बता रहे हैं जो है, एक मल्टी स्टोरेज का हमने फिगर बना दिया जो है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कोई लोड जो एक्टिंग हो रहा है, एक्सियल लोड जो है, तो एक्सियल लोड एक्टिंग हो रहा है तो दोस्तों यहाँ पर दो तरह का लोड हो सकता है, या तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो ये डीड लोड हो सकता है या फिर लाइव लोड हो सकता है। Dead load plus live load जो है दोस्तों आपके ये क्या हो गया, एक्सियल लोड हो गया है या वर्टिकल लोड जो है, यानी डीड लोड या डीड लोड या लाइव लोड जो है। क्योंकि एक्चुअली डीड लोड जो है दोस्तों ये सेल्फ स्ट्रक्चर का वेट होता है, लाइव लोड जो है दोस्तों जो है ये पार्टिकुलर टाइम के लिए जो इसका वेट होता है जो है, और उसके बाद जो है ये लोड हट भी सकता है, लेकिन जो डीड लोड जो है ये फिक्सेड लोड होता है जो है, ये स्ट्रक्चरल लोड है जो है। In this structure both dead load and live load act together constitute the vertical load जो है। तो दोस्तों डीड लोड और लाइव लोड दोनों जो है vertical load vertical load arises करता है जो है, क्योंकि डीड लोड जो दोस्तों जैसा कि जानते हैं फिक्सेड लोड है जो है, और लाइव लोड क्या है दोस्तों आपका एक पार्टिकुलर टाइम के लिए जो है आपका लोड लग रहा है जो है।
एंड यहाँ पर मैं दोस्तों लैंग्वेज बता देता हूँ किस तरह से आपको दोस्तों लैंग्वेज लिखना है जो है, मतलब जस्ट फॉर इंट्रोडक्शन में बता देता हूँ। Dead load, the dead load acts acts through the frame at all time, क्योंकि ये दोस्तों आपका ये सेल्फ स्ट्रक्चर का वेट है जो है ये ऑल टाइम जो है एक्टिंग होगा जो है। The dead load acts through the frame at all all the time. And the live load, similarly दोस्तों अब क्या है यहाँ पर जो लाइव लोड जो लग रहा है दोस्तों, ये live load acts through a through at a particular time, live load acts through a particular time, यानी किसी चीज़ का वेट जो, जैसे अगर आप भी स्ट्रक्चर पर जाते हैं, जो स्ट्रक्चर के ऊपर अगर रहते हैं तो आप क्या है दोस्तों लाइव लोड है, अगर आप वहाँ से हट जाते हैं तो लाइव लोड जो है हट जाएगी, यानी पर्टिकुलर टाइम के लिए वो लोड है जो है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इसमें जो है हॉरिजॉन्टल लोड जो है आप देख सकते हैं स्ट्रक्चर के लेफ्ट या राइट किसी भी साइड में जो हॉरिजॉन्टल लोड भी लग सकता है। ड्यू टू the यह कंडीशन ये दोस्तों ये होता है due to the wind condition या फिर सिस्मिक लोड के कारण। Seismic load in the sense दोस्तों विंड कंडीशन या फिर seismic load, seismic load in the sense जो है अर्थक्वेक के कारण, कभी कभी अर्थक्वेक आता है जो उस सिचुएशन में जो है सिस्मिक लोड जो है अराइजेज होता है जो, और विंड लोड, विंड लोड और सिस्मिक लोड के कारण जो है दोस्तों हॉरिजॉन्टल लोड जो है अराइजेज होता है जो है। तो जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि वर्टिकल लोड अगर अप्लाइड हो रहा है तो हमारे पास स्लोप डिफ्लेक्शन मेथड है, मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड है, जो बहुत सारा मेथड है जो बाय यूजिंग this method हम लोग स्ट्रक्चरल का एनालिसिस करते थे। लेकिन फॉर स्पेसिफिक कंडीशन जो हॉरिजॉन्टल लोड के कंडीशन में, हॉरिजॉन्टल लोड के कंडीशन में जो है आपको Approximate method of analysis का यूज करते हैं, वर्टिकल के कंडीशन में भी यूज करते हैं दोस्तों। लेकिन अब क्या है दोस्तों कि आप हॉरिजॉन्टल के कंडीशन में यूज करते हैं तो आपको आपको कंप्यूटेशन कम करना पड़ेगा जो बहुत ही ईजी वहाँ से होगा जो अगर मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन से करते हैं बहुत बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड मेथड होगा जो है। तो दोस्तों चलिए based on the load design engineer use the following approximate method of analysis जो ये दोस्तों based on the based on the load जो है डिज़ाइन को जो कंसीडर किया जाता है। जनरली जो वर्टिकल लोड के लिए आप कोई भी मेथड्स का यूज़ कर सकते हैं जो है, लेकिन हॉरिजॉन्टल के लिए स्पेशली आपको जो Approximate method of analysis का यूज़ करते यूज़ करते हैं जो है। तो चलिए दोस्तों Approximate method of analysis में भी दो तरह का होता है, एक मतलब देख सकते हैं दो तरह का load, vertical loads. Vertical loads के लिए दोस्तों हम लोग सब्स्टिट्यूट फ्रेम मेथड का यूज करते हैं जो है, यानी जानते हैं दोस्तों वर्टिकल लोड्स और हॉरिजॉन्टल लोड दो तरह का लोड होगा स्ट्रक्चर पे जो है। वर्टिकल लोड के लिए दोस्तों सब्स्टिट्यूट फ्रेम मेथड का हम लोग यूज करेंगे जो है। अगर स्ट्रक्चर पर दोस्तों अगर हॉरिजॉन्टल लोड अप्लाइड हो रहा है, अगर हॉरिजॉन्टल लोड अप्लाइड हो रहा है दोस्तों तो उसके लिए आपको आपके पास तीन मेथड है जो है, तीनों में से आप किसी मेथड का यूज़ कर सकते हैं। अगर कंडीशन में दिया गया हो कि या मतलब स्पेसिफिक नाम दिया गया हो तो आपको आपको डायरेक्टली जो है उसी मेथड से फाइंड आउट करना है जो है। हॉरिजॉन्टल लोड में दोस्तों ये पोर्टल मेथड हो गया, कैंटिलीवर मेथड हो गया, या फिर या फैक्टर लोड मेथड, ये तीन तरह का मेथड होता है जो तीनों में से आप किसी से जो है आप एनालिसिस कर सकते हैं हॉरिजॉन्टल लोड अगर स्ट्रक्चर पर लग रहा है जो है। तो दोस्तों वर्टिकल के लिए सब्स्टिट्यूट मेथड, हॉरिजॉन्टल के लिए आपका तीन मेथड हो गया जो है। तो जनरली वर्टिकल लोड के कंडीशन जो क्वेश्चन में एग्जाम में बहुत कम पूछा जाता है जो है। जनरली हॉरिजॉन्टल लोड में जो है हॉरिजॉन्टल लोड का जो है कंडीशन ज़्यादा पूछा जाता है, जिसमें से पोर्टल और कैंटिलीवर बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो है। दोस्तों मैं यही दोनों के बारे में बताऊंगा जो है, और फैक्टर मेथड ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। जनरली क्वेश्चन जो है पोर्टल और कैंटिलीवर मेथड पे ही पूछा जाता है जो है।
तो अब हम बात करने वाले हैं first of all portal method के बारे में बता देता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में आपको कैंटिलीवर मेथड के बारे में बताऊंगा जो है। तो जैसा कि दोस्तों मैंने हॉरिजॉन्टल लोड में बताया था कि हॉरिजॉन्टल लोड जो है विंड या फिर सिस्मिक लोड के कारण जो है अकर होता है जो है। और तो चलिए दोस्तों मैं आपको पोर्टल मेथड बताता हूँ। इसमें कुछ एजम्पशन है जो है, बेस्ड ऑन this assumption हम लोग एनालिसिस करते हैं जो स्ट्रक्चर का जो है। हमारे पास दो एजम्पशन होता है, the two assumptions made in the method of became a indeterminate frame to determinate frame जो है। हमारे पास पोर्टल मेथड में दो एजम्पशन होता है, दो एजम्पशन का यूज़ करके जो इनडिटर्मिनेट फ्रेम को डिटर्मिनेट फ्रेम में जो है लोग ट्रांसफर ट्रांसफॉर्म करते हैं। जो indeterminate frame in the sense जो है जहाँ पर आप दोस्तों इक्विलिब्रियम कंडीशन जो है यूज नहीं कर सकते, मतलब summation of all horizontal zero, summation of all vertical zero, summation of all moment zero, वहाँ पर जो है इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर में यूज नहीं कर सकते। इनडिटर्मिनेट को हम लोग को क्या करना है तो डिटर्मिनेट फ्रेम में जो है बाय यूजिंग the assumption जो है हम लोग को डिटर्मिनेट में जो ट्रांसफॉर्म कर देना है जो है। तो दोस्तों पहला एजम्पशन ये है, point of contraflexure occur at the middle of all the member of the frame, यानी जो पॉइंट ऑफ कंट्राफ्लेक्चर जो है उसका वैल्यू जो है दोस्तों जो है एग्जैक्टली स्ट्रक्चर के मिडिल में जो है अक्कर होगा जो है, मतलब point of contraflexure in the sense जो जहाँ पर कोई बेंडिंग मोमेंट नहीं होगा, नो बेंडिंग मोमेंट जो है at the location where the no bending moment is called as the point of contraflexure. या फिर आप दूसरे वर्ड में कह सकते हैं where the bending moment change its sign from negative to positive और पॉजिटिव टू निगेटिव। अगर पॉजिटिव टू निगेटिव या निगेटिव टू पॉजिटिव अगर चेंज कर रहा है इसमें it means वहाँ पर कोई बेंडिंग मोमेंट नहीं हो रहा है जो है, जिसको हम लोग पॉइंट ऑफ कंट्राफ्लेक्चर कहते हैं। एंड the second assumption है दोस्तों आपका horizontal shear taken by each interior column is double of the external column जो है। जो, जो दोस्तों आपका हॉरिजॉन्टल शियर होगा जो है आपका इंटीरियर कॉलम जो है उसका दोगुना होगा, एक्सटर्नल एक्सटर्नल कॉलम पर जो हॉरिजॉन्टल शियर लग रहा है उसका दोगुना होगा इंटीरियर कॉलम पे जो है आपका हॉरिजॉन्टल शियर जो है। ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट एनालिसिस है। अब सेकेंड वन जो है, सेकेंड वन एनालिसिस को जो है आपको याद रखना है, यानी interior column is double of the external column in the form of horizontal shear जो है। ये दोस्तों इस कंडीशन को याद रखना बहुत ही बेसिक कंडीशन है जो है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको प्रोसीजर बता देता हूँ पोर्टल मेथड ऑफ एनालिसिस में जो है किस तरह से आपको प्रोसीजर करना है स्टेप बाय स्टेप जो है। चलिए दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर बता देता हूँ, बहुत ही ईजी है जो है, जस्ट आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर को देखते रहना जो है किस तरह से वर्कआउट करना है जो है। तो चलिए दोस्तों आपको फर्स्ट ऑफ ऑल आपको करना क्या है जो आप देख सकते हैं, जैसा कि multi storage multi storage structure हमने बताया था जो है, यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है दोस्तों आपका ये कॉलम है जो है, ये बीम है जो है, ठीक है दोस्तों, ये टोटल आपका ये बीम हो गया जो है, ये भी बीम है दोस्तों, ये सिमिलर बीम है जो है, और ये आपका कॉलम हो गया जो है, ठीक है दोस्तों, ये आपका ये कॉलम हो गया है। तो आपको आ, आप देखते हैं यहाँ पर दो स्ट्रक्चर है, बीम और कॉलम जो है, जो कि कॉलम जो है लोड को ट्रांसफ़र करता है जो है, और बीम जो है बीम बीम पर जो है लोड एक्टिंग होता है जो है। यानी फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, कॉलम का shear find out find out करना है, कॉलम का मोमेंट फाइंड आउट करना है जो है, कि मल्टी स्टोरेज स्ट्रक्चर में देखते हैं तो सीयर और कॉलम वही दो चीज़ें ओनली जो है। First of all and the third one आपको क्या करना है, बीम का मोमेंट फाइंड आउट करना है सिमिलर जो है, और उसके बाद बीम का सीयर फाइंड आउट करना है जो है, यानी column shear, column moment, beam moment, beam shear जो है, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, ये स्टेप फोर हो गया जो, और स्टेप फाइव में आपको करना ये है जो है कि कैलकुलेशन ऑफ एक्सियल फोर्स जो है। अब देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जो फोर्स लग रहा है यानी हॉरिजॉन्टल फोर्स लेफ्ट साइड में लग रहा है, और एक्सियल फोर्स यानी डीड लोड और लाइव लोड जो आपका लग रहा है जो है, यानी जिसको हम लोग वर्टिकल लोड जो कहते हैं जो है, यानी कैलकुलेशन ऑफ एक्सियल फोर्स जो है, यानी dead load plus live load जो है, dead load plus live load दोस्तों आपका ये क्या हो गया, ये आपका एक्सियल फोर्स हो गया जो है स्ट्रक्चर पे जो है। तो आपको उसको कैलकुलेट करना है जो है, एक्सियल लोड को आपको कैलकुलेट करनी है, यानी एक्सियल फोर्स जो है, एक्सियल फोर्स आपका क्या है उसको उसको कैलकुलेट करना है स्टेप फाइव में जो है, यानी स्टेप फाइव दोस्तों आपका हो गया calculation of axial force, calculation of axial force. आपको दोस्तों स्टेप बाय स्टेप को स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर को करना है जो है, बहुत ही ईजी रहेगा जो है। और स्टेप सिक्स में आपको करना है बेंडिंग मोमेंट डायग्राम आपको ड्रॉ करना है जो है, bending moment diagram. Bending moment diagram दोस्तों आप जो को आपका कॉलम मोमेंट आया, बीम मोमेंट आया, by using by using the value of the column moment and beam moment we will draw the bending moment diagram. दोस्तों बहुत ही ईजी स्टेप्स है जो है, आप स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर को देखते रह जाए। दोस्तों मैं आपको प्रॉब्लम बता देता हूँ कि प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व करना है अगर पोर्टल मेथड ऑफ एनालिसिस अगर दिया हो तो। क्वेश्चन देख सकते हैं, a frame structure is subjected to lateral loads या horizontal loads as shown in figure. Lateral load या हॉरिजॉन्टल लोड दोनों चीज़ सेम होता है जो, इसलिए दोस्तों मैंने लेटरल लोड के साथ हॉरिजॉन्टल लोड भी लिख दिया है जो। Analyse the structure of the using the portal method by sketch the bending moment diagram. आपको दोस्तों करना क्या है, पोर्टल मेथड से आपको एनालिसिस करना है और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम जो है आपको स्केच करना है यानी ड्रॉ करना है जो है। तो दोस्तों पोर्टल मेथड ऑफ एनालिसिस में जैसा कि हमने कुछ स्टेप्स बताया है जो कि किस तरह से जो है आपको वर्क करना है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर हमने बताया है जो दोस्तों आप देख सकते हैं। स्टेप स्टेप वन में जो है कॉलम कॉलम सीयर आपको निकालना है, यानी जो कॉलम में जो सीयर अराइजेज हो रहा है जो आप उसको first of all step one में फाइंड आउट करना है। जैसा कि दोस्तों मैंने बताया है जो लेटरल या हॉरिजॉन्टल लोड, हॉरिजॉन्टल या लेटरल लोड जो है दोस्तों एक ही चीज़ है जो कि सिस्मिक और विंड लोड के कारण जो है अकर होता है जो है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो पोर्टल मेथड ऑफ एनालिसिस में सेकेंड एजम्पशन हमने बताया था कि horizontal shear taken by each interior column is double of the external column जो है। जो दोस्तों हॉरिजॉन्टल शियर जो है एक अब यहाँ पर देख सकते हैं जो हॉरिजॉन्टल शियर जो है इंटीरियर कॉलम जो है उसका दुगना होगा एक्सटीरियर कॉलम का जो है, यानी let the horizontal shear taken by exterior column. हम यहाँ पर ये दोस्तों एक लैंग्वेज लिख देते हैं जो है, और हॉरिजॉन्टल और एक्सटीरियर कॉलम जो हम लोग एक्सटीरियर कॉलम पर जो शियर लग रहा है उसको पी हम लोग एज्यूम कर लेते हैं जो है।
दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं तीन स्टोरी बिल्डिंग, तीन स्टोरी फ्रेम है जो है, यानी let the horizontal shear taken by the exterior column, taken by the exterior column. यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर वन टू और थ्री, यहाँ पर तीन स्टोरी है जो है। और हम एज्यूम ऐसा करते हैं जो दोस्तों कि एक्सटीरियर कॉलम पर जो शियर लग रहा है वो दोस्तों पी है जो है, यानी फर्स्ट स्टोरी के लिए पी वन, सेकेंड के लिए पी टू, थर्ड के लिए P three, P one P two and P three. Means आप देख सकते हैं पी वन जो है एग्जैक्टली बॉटम है, यानी बॉटम स्टोरी है जो है, P one at bottom bottom and दोस्तों पी टू जो है आपका जो मिडिल हो गया जो है and middle, and P three है जो पी थ्री आपका टॉप टॉप स्टोरी हो गया जो है। नहीं let the horizontal shear taken by exterior column P one P two P three in bottom bottom middle and top storey respectively जो है। सिमिलर दोस्तों फॉर इंटीरियर कॉलम्स, अब देख सकते हो ये दोनों जो है फॉर इंटीरियर कॉलम के लिए जो है आपका हॉरिजॉन्टल शियर क्या हो जाएगा, ये दोस्तों मिडिल वाला जो है दोस्तों आपका इंटीरियर कॉलम और साइड वाला जो एक्सटीरियर कॉलम हो गया जो है। ये दोस्तों आपका इंटीरियर कॉलम मिडिल वाला हो गया, मिडिल जैसा कि हमने एजम्पशन बताया जो इंटीरियर कॉलम जो है एक्सटीरियर का जो है डबल होगा, यानी दोगुना होगा जो है। यानी आप देख सकते हैं यानी पी वन है तो ये दोस्तों ये टू पी वन हो जाएगा, पी टू है तो two P two, P three जो है आपका टू पी थ्री, यानी इसका डबल होगा एक्सटीरियर कॉलम का। ये एजम्पशन है दोस्तों, ये एजम्पशन जो है जैसा कि हमने सेकेंड एजम्पशन में बताया था। So for the interior column two P one, two P two and two P three in bottom, middle and top storey respectively जो है, यानी two P two two P one जो दोस्तों बॉटम स्टोरे के लिए हो गया, टू पी टू जो है मिडिल स्टोरे के लिए हो गया और two P three top storey के लिए हो गया जो है। तो दोस्तों सेम फिगर आपको ड्रॉ कर देना है जो है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, हॉरिजॉन्टल शियर को जो है आपको यहाँ पर असाइन कर देना है जो कि हॉरिजॉन्टल शियर कहाँ कहाँ लग रहा है। एक्चुअली हम एज्यूम कर लेते हैं A B C D E F G H I I J K L। दोस्तों हम स्पैन स्पैन ले लिया यहाँ पर जो स्पैन हर पॉइंट ए बी यानी वेरिएबल से जो हम लोगों ने जो है असाइन कर दिया जो है, यानी P one P two P two P three जो है दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हॉरिजॉन्टल शियर है। यानी पी वन जो दोस्तों आप देख सकते हैं एट बॉटम है जो है, एट बॉटम एट बॉटम यानी पहला स्टोरी यानी बॉटम स्टोरी में, बॉटम स्टोरी में देख सकते हैं दोस्तों पी वन पी वन जो है आपका बॉटम स्टोरी हो गया जो है, यानी एक्सटीरियर कॉलम के लिए हो गया, इंटीरियर के लिए नहीं एक्सटीरियर के लिए दोस्तों। ये दो दोनों देख सकते हैं आपका एक्सटीरियर कॉलम हो गया, इसके लिए भी पी वन जो है यानी लेफ्ट या राइट सेक्शन, इसलिए हमने दोनों का साइन दिया है। और उसके बाद देख सकते हैं दोस्तों पी टू जो है, पी टू जो आपका मिडिल स्टोरी के लिए हो गया जो है, यानी एक्सटीरियर कॉलम के लिए, इंटीरियर के लिए नहीं लेना है दोस्तों, एक्सटीरियर के लिए लेना है, यानी पी टू जो है आइदर लेफ्ट और राइट पी टू जो है, इसलिए दोनों साइन हम दे दिए यहाँ पर। और उसके बाद देख सकते हैं पी थ्री जो है टॉप स्टोरी के लिए हो गया, टॉप स्टोरी के लिए देख सकते हैं दोस्तों हमने पी थ्री एज्यूम किया जो, ये पी थ्री हो गया जो है पी थ्री जो है। उसके बाद सिमिलर आप देख सकते हैं सेकेंड वन जो मैंने लिखा है जो for interior column, for interior column two P one two P two P one two P two two P three. और टू पी वन दोस्तों आप देख सकते हैं बॉटम के लिए, बॉटम स्टोरी के लिए हमने लिया है जो है। अब दो, देख, दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर जो है सबसे बॉटम स्टोरेज जो है यहाँ टू पी वन हो गया जो है, और two P two two P two middle storey के लिए हो गया जो है, टू पी टू और टू पी थ्री जो है आपका टॉप स्टोरी के लिए हो गया जो है दोस्तों। आपको साइन दोनों तरफ लेफ्ट मतलब लेफ्ट और राइट दोनों में दोनों में लेना है जो कि हॉरिजॉन्टल शियर लेफ्ट साइड भी एक्टिंग हो सकता है या फिर राइट साइड भी एक्टिंग हो सकता है दोस्तों, इसीलिए हमने जो है दोनों साइड जो है एरो को एरो हेड को दिया है दोस्तों। आप यहाँ पर लोड को असाइन करते जो ट्वेंटी, फोर्टी और फोर्टी किलोमीटर लोड लग रहा है। ये दोस्तों अब आपको कॉलम शियर फाइंड आउट करना है, जैसा कि स्टेप वन में हमने बताया था जो है। तो आपको हर यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों तीन स्टोरेज है आपके पास, जो बॉटम स्टोरेज है, मिडिल स्टोरेज है जो है और टॉप स्टोरेज। तीन स्टोरेज सब स्टोरेज के लिए आपको अलग अलग फाइंड आउट करना है जो कॉलम शियर जो है। चलिए दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बॉटम स्टोरेज के लिए हम लोग फाइंड आउट कर लेते हैं। जैसा कि दोस्तों मैंने बॉटम स्टोरेज के लिए हॉरिजॉन्टल शियर हमने P one P one two P one P one, यहाँ पर देख सकते हैं तीन हॉरिजॉन्टल शियर है जो है P one plus two P one plus P one, तीनों को ऐड कर देना हॉरिजॉन्टल शियर को जो है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो जो हॉरिजॉन्टल लोड लग रहा है जो आपका दोस्तों यहाँ पर यह ये क्या है सबसे बॉटम स्टोरी है। बॉटम स्टोरी पर जो है टोटल फोर्स लगेगा फोर्टी जो है forty plus forty plus twenty जो है, क्योंकि ये सबसे बॉटम स्टोरी है जो है, यानी टोटल हॉरिजॉन्टल फोर्स जो इस पर एक्टिंग होगा जो है P one plus two P one plus P one को ऐड करेंगे तो आपको फोर पी वन हो जाएगा is equal to hundred. अब पी यहाँ से आप पी वन का वैल्यू निकाल लेंगे जो हंड्रेड बाई फोर जो है आपका ट्वेंटी फाइव किलो न्यूटन जो है आपका शियर का वैल्यू आ गया, यानी कॉलम में जो शियर जो है आपका ये है, यानी बॉटम स्टोरेज का शियर जो है आपका ट्वेंटी फाइव किलो न्यूटन हो गया जो। सिमिलरली दोस्तों आपको एट मिडिल स्टोरेज के लिए आपको निकालना है जो है, मिडिल स्टोरेज के लिए जो है आपका आपको शियर फाइंड आउट करना है जो है। मिडिल स्टोरेज में देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पी टू जो है हॉरिजॉन्टल शियर है plus two P two plus P two जो है, यहाँ पर देख सकते हैं तीन हॉरिजॉन्टल शियर है जो है, आप तीनों को ऐड कर देना है जो है P two plus two P two plus P two. Similarly आप देख सकते हैं जो हॉरिजॉन्टल फोर्स लग रहा है यहाँ पर मिडिल स्टोर पर फोर्टी और उसका अपवर्ड फोर्स जो है ओनली ट्वेंटी है जो है, यानी बॉटम फोर्स को नहीं लेना है, यानी ओनली जो ट्वेंटी फोर्स जो है ओनली ट्वेंटी किलोमीटर फोर्स जो है उस पर आपको एक्ट होगा जो है, यानी उसका रिएक्शन जो है उस पर फाइंड आउट किया जाएगा जो है, यानी फोर्टी प्लस ट्वेंटी जो है, क्योंकि ये मिडिल स्टोरेज है जो है forty plus twenty forty plus twenty जो है, यानी ये इस ये टोटल को ऐड करेंगे दोस्तों फोर पी टू आ जाएगा प्लस फोर्टी प्लस ट्वेंटी जो है सिक्सटी हो जाएगा दोस्तों जो है, यानी फोर्टी प्लस ट्वेंटी जो है आपका सिक्सटी हो जाएगा जो है। यानी यहाँ से आप पीटी का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे जो है तो आपका वैल्यू जो है फिफ्टीन किलो न्यूटन जो है, यानी मिडिल स्टोरेज के लिए आपका शियर वैल्यू जो है फिफ्टीन किलो न्यूटन जो है आपका मिडिल स्टोरेज के लिए वैल्यू आ गया जो है। सिमिलरली आपको अब करना क्या है दोस्तों, अब टॉप स्टोरेज के लिए आपको फाइंड आउट करना है, यानी शियर का वैल्यू जो है at top storage. Top storage पर देख सकते हैं दोस्तों जैसा कि हमने हॉरिजॉन्टल शियर बताया था जो P three two P three और फिर पी थ्री जो है तीनों को ऐड कर देना है जो है, यानी P three plus two P three plus P three is equal to, आप देख सकते हो अपवर्ड में ओनली ट्वेंटी किलोमीटर फोर्स लग रहा है जो है, यानी ट्वेंटी जो है। टोटल को ऐड करेंगे आपका जो value four P three is equal to twenty जो है, ट्वेंटी जो है फोर से फाइव फाइव और फाइव टाइम में कैंसिल हो जाएगा जो है, यानी पी थ्री का वैल्यू जो आपका दोस्तों Fifteen kilo five kilo newton आपका आ गया, यानी टॉप स्टोरेज के लिए आपका वैल्यू जो है टॉप स्टोरेज शियर जो है आपका फाइव किलो न्यूटन जो है आपका वैल्यू आ गया जो है दोस्तों। यानी आप तीनों स्टोरेज के लिए हमने फाइंड आउट कर लिया है जो है, बॉटम, मिडिल और टॉप के लिए जो है। स्टोरेज का शियर जो फाइंड आउट कर लिया, अब आपको कॉलम शियर फाइंड आउट करना है जो देख सकते हैं दोस्तों आपका ये कॉलम हो गया, हर स्पेन अलग अलग है जो है। अब आपको सारे स्पेन का जो आपको शियर फाइंड आउट करना है जो है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख सकते हैं जो है, यानी आप देख सकते हैं यहाँ पर ए बी जो है P A B, A B एक कॉलम है जो है पी ए बी, यानी A B shear of column A B जो है। सिमिलरली आप देख सकते हैं ए बी और आई जे, आई जे के लिए जो है दोनों के लिए आपका क्या हो गया पी आई जे, यानी shear of I J. I J का दोस्तों आप देखते थे जैसा कि हमने पी वन जो है हॉरिजॉन्टल शियर जो है एज्यूम किया था जो है, यानी एक्सटर्नल कॉलम है जो है is equal to P one जो है, यानी पी वन का वैल्यू आप देख सकते हैं हमने ट्वेंटी फाइव किलो न्यूटन जो हमने फाइंड आउट किया था जो ये आपका ट्वेंटी फाइव किलो न्यूटन, यानी शियर ऑफ ए बी और shear of I जे जो आपका क्या होगा twenty five kilo newton. Similarly आप देख सकते हैं दोस्तों आपका P E F, P E F जो आपका इंटरनल कॉलम था जिसमें हम लोग टू पी वन जो हमने वैल्यू लिया था जो है टू पी वन यानी two into P one, P one का वैल्यू आप देख सकते हैं ट्वेंटी फाइव है, टू इंटू ट्वेंटी फाइव आपका फिफ्टी किलो न्यूटन। बहुत ही ईजी है दोस्तों जो है। सिमिलरली दोस्तों आपको करना क्या है जो है, अब दूसरा स्पैन देखना है कॉलम का बी सी जो है, बी सी और के जे दोनों के लिए हमने P two value P two value horizontal shear का लिया था जो है, यानी P B C is equal to P J K, P B C is equal to P J K दोनों का दोस्तों पी टू था वैल्यू जो है, यानी पी टू जो हॉरिजॉन्टल शियर था जो है, यानी पी टू पी टू जैसा कि हमने फाइंड आउट किया जो है फिफ्टीन किलो न्यूटन, यानी बॉटम स्टोरेज के लिए हमने ये मिडिल स्टोरेज के लिए फाइंड आउट किया था जो है। अब देख सकते हैं मिडिल के लिए मिडिल कॉलम जो है आपका एफ जी है जो है, एफ जी के लिए जैसा कि अब टू पी टू लिया यानी हॉरिजॉन्टल शियर जो है आपका टू पी टू हो जाएगा जो है two into P two, P two का वैल्यू आप जानते हैं जैसा कि फिफ्टीन किलो न्यूटन हमने फाइंड आउट किया जो है टू इंटू फिफ्टीन आपका थर्टी किलो न्यूटन जो है आपका जो है P F G find find हो गया जो है। सिमिलरली आपको क्या करना है पी डी सी और पी के एल, सिमिलरली आप इस दोनों को फाइंड आउट करना है, फाइंड आउट करना है यानी shear force at C D और shear force at column K L जो है, सी डी और के एल के लिए पी थ्री जो था जो है, पी थ्री का वैल्यू जैसा कि हमने फाइंड आउट किया आप देख सकते हैं दोस्तों पाँच फाइव किलो न्यूटन जो है, यानी पी सी डी और पी के एल आपका फाइव किलो न्यूटन हो गया। सिमिलरली जो है पी जी एच यानी स्पैन ऑफ जी एच जो है, स्पैन ऑफ जी एच के लिए यानी शियर वैल्यू आपका हो जाएगा जो जैसा कि हमने टू पी थ्री जो लिया है जो two into P three, P three का वैल्यू आप देख सकते हो फाइव है जो टू इंटू फाइव, अब दोस्तों आपका फिफ्टीन किलो न्यूटन ये आपका शियर निकल गया सब कॉलम के लिए जो है। यानी आप देख सकते हैं दोस्तों दोस्तों आपका ये स्टेप वन जो कंप्लीट हो कंप्लीट हो गया जो है, यानी कॉलम शियर का वैल्यू हमने फाइंड आउट कर लिया सारे कॉलम के लिए जो है। अब सिमिलरली आपको उसको सेकेंड स्टेप में आपको क्या करना है, कॉलम मोमेंट आपको फाइंड आउट फाइंड आउट करना है, यानी स्टेप वन में शियर फाइंड आउट करना है कॉलम का और स्टेप टू में मोमेंट उसका फाइंड आउट करना है जो है। यानी सिमिलरली जैसा कि हमने shear at bottom storey, at middle storey जो है और एट टॉप स्टोरेज, सिमिलरली इसमें भी वर्कआउट सेम करना है जो है। तो कॉलम मोमेंट का जैसा कि फार्मूला होता है दोस्तों, आपको मैं बता देता हूँ कि मोमेंट फाइंड आउट करने के लिए कॉलम में जो है P L by two, P L by two आपका फार्मूला होता है जो है, यानी moment of column find out करने के लिए जो है।
यानी फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बॉटम स्टोरी का हम लोग फाइंड आउट करेंगे जो है कॉलम जो है ये मोमेंट जो है at bottom storey, at bottom storey आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर ए बी है जो है A B A B A B E F और आई जो है, ये दोस्तों आपका तीनों जो है आपका क्या है ये बॉटम स्टोरी है जो तीनों के लिए हम लोग फाइंड आउट करेंगे जो है same formula P L by two पर जो है, यानी एम ए बी यानी P L P A P L by two, यानी पी एल मतलब मीन्स जो है आपको P A P A B into L A B, length of A B जो है length of A B by two. P A B का वैल्यू जैसा कि हमने दोस्तों ने फाइंड आउट किया था जो है, यानी कॉलम सीयर से वैल्यू जो है, यानी column shear of P A B जो है आपका क्या है ट्वेंटी फाइव किलो न्यूटन है जो है, यानी यहाँ पर दोस्तों आपको ट्वेंटी फाइव जो पुट कर देना है, यानी twenty five into L A B, length of A B आप देख सकते हैं जो कॉलम का लेंथ जो है ये थ्री मीटर का लेंथ है जो है twenty five into three by two. दोस्तों आप इसका वैल्यू फाइंड आउट करेंगे आपका वैल्यू आ जाएगा thirty seven point five kilo newton metre. Similarly जो दोस्तों मोमेंट ऑफ ई एफ यानी column moment of E F यानी एम ई एफ दोस्तों हम फाइंड आउट करेंगे जो है तो सेम फार्मूला रहेगा पी एल बाई टू, यानी P E F P E F P F into L E F, क्योंकि ई एफ पर हम लोग फाइंड आउट करना ई एफ स्पेन पर जो है L E F by two. जैसा कि पी ई एफ हम लोग वैल्यू फाइंड आउट किया था जो स्टेप वन में जो है, यानी shear of P E F, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है दोस्तों आपका वैल्यू जो है फिफ्टी हमने फाइंड आउट किया था जो है पी ई एफ का जो है, यानी fifty into three by two. आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका seventy five kilo newton metre जो है, यानी मूवमेंट है इसीलिए हम लोग किलो न्यूटन मीटर में ले रहे हैं। सिमिलरली आप आई जे का निकालते हैं यानी M I J, moment of I J जो है, यानी आई जे जो है ये दोस्तों ये देख सकते हैं ये कॉलम है जो है, यानी P L by two same formula है, P I J into L I J L I J by two. आप देख सकते हैं दोस्तों पी आई जे का वैल्यू जो हमने फाइंड आउट किया था जो है, आप देख सकते हैं सीयर में जो है same formula thirty seven point five ये ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव जो हमने फाइंड आउट किया जो सॉरी जो है ट्वेंटी फाइव यानी twenty five into L I J का एल आई जे का वैल्यू जो है थ्री है जो है, यानी लेंथ जो है उसका। आप इस वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे आपका वैल्यू आ जाएगा thirty seven point five kilo newton metre. ये देख सकते हैं दोस्तों आप बॉटम स्टोर का बॉटम स्टोर का वर्क हो गया जो है। उसके बाद आपको मिडिल स्टोर का करना है जो है, यानी मिडिल स्टोरेज है at middle storey at middle storey middle storey में दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर तीन कॉलम है जो है बी सी एफ जी और जे के। बी सी तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बी सी का फाइंड आउट कर लेते हैं जो M B C M B C same formula दोस्तों रहेगा पी एल बाई टू जो है, यानी P B C into L B C by two. तो दोस्तों देख सकते हैं पी बी सी का वैल्यू हमने फाइंड आउट किया था जो है, आप देख सकते हैं स्टेप वन में जो है पी बी सी का वैल्यू जो है आपका फिफ्टीन हो गया जो है, तो fifteen into fifteen into length same है, यहाँ पर देख सकते हैं थ्री मीटर का ये थ्री मीटर ही कॉलम का लेंथ ये डेप्थ है जो, या फिर लेंथ जो जो भी बोलो आप दोस्तों, fifteen into three by two. अब इसको फाइंड आउट करेंगे कैल्सी में जो आपका वैल्यू आ जाएगा twenty two point five kilo newton metre. Similarly जो है आपको एफ जी के लिए फाइंड आउट करना है जो है M F G, moment of F G जो है P F G into L F G by two, same formula रहेगा दोस्तों। पी एफ जी का वैल्यू दोस्तों हमने जैसा कि फाइंड आउट फाइंड आउट किया जो देख सकते हैं यहाँ पर थर्टी है, थर्टी किलो न्यूटन जो है। जस्ट आप वैल्यू को आपको पुट कर देना जो है थर्टी इंटू एल का वैल्यू जैसा जैसा कि जानते हैं थ्री है जो है thirty into three by two. आप इसको वैल्यू को सिंप्लीफाई करेंगे होगा fifty four kilo newton metre आपका वैल्यू आ जाएगा। सिमिलरली आपको जे के के लिए फाइंड आउट करना है यानी एम जे के, यानी P J K into L J K by two. P J K का जैसा कि दोस्तों हमने वैल्यू फाइंड आउट किया था जो फिफ्टीन जो है, अब देख सकते हैं दोस्तों पी जे के का जो है फिफ्टीन वैल्यू हमने फाइंड आउट किया था जो है, यानी fifteen into L J K, length सबके लिए सेम है, थ्री थ्री मीटर का ही लेंथ दिया गया जो है fifteen into three by two जो है आपका वैल्यू आ जाएगा twenty two point five kilo newton metre. दोस्तों आप इसको कैल्सी पर फाइंड आउट करेंगे आपका ये value twenty two point five kilo newton metre value हो जाएगा जो है। हमने बॉटम और मिडिल स्टोरी के लिए हमने वैल्यू फाइंड आउट कर लिया मोमेंट का जो है। अब थर्ड वन आपको क्या करना है, एट टॉप स्टोरी पर जो आपको मोमेंट फाइंड आउट करना है जो है at top storey. Top storey में देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर तीन कॉलम है जो सी डी, जी एच और के एल जो है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग सी डी का वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे एम सी डी यानी moment of column C D का जो है, यानी same formula P L by two रहेगा, यानी P C D into L C D by two यानी एल सफिक्स सी डी जो है, यानी पी सी डी का वैल्यू जैसा पी सफिक्स सी डी का हमने वैल्यू फाइंड आउट किया था फाइव किलो न्यूटन जो है, यानी फाइव जो है यहाँ पर वैल्यू पुट कर देना five into L suffix C D का वैल्यू जो है जैसा कि थ्री मीटर का दिया गया जो है थ्री बाई टू, जो आपका वैल्यू आ जाएगा seven point five kilo newton metre. Similarly आपको जी एच के लिए वैल्यू फाइंड आउट करना है जो है एम सफिक्स जी एच यानी moment of G H column जो है P G H into L G H by two is equal to P G H, जैसा कि हमने वैल्यू फाइंड आउट किया है जो है आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर टेन किलो न्यूटन हमने फाइंड आउट किया था कॉलम सीयर में जो है, यानी पी जी एच के जगह पर आपको जस्ट पुट कर देना ten into three by two, आपका वैल्यू आ जाएगा fifteen kilo newton metre. Similarly आप देख सकते हैं लास्ट वन जो आपका के एल बचा हुआ है जो है, यानी ये तीसरा कॉलम है जो आपका के एल जो है, यानी M K L is equal to P K L into L suffix K L by two. P K P K L का वैल्यू जैसा कि हमने दोस्तों फाइव फाइंड आउट किया था जो five into three by two आपका वैल्यू हो जाएगा seven point five kilo newton metre. Step two complete हो गया कॉलम मोमेंट। अब स्टेप थ्री में आपको बीम मोमेंट फाइंड आउट करना है जो है, बहुत ही ईजी स्टेप है दोस्तों, आप स्टेप बाय स्टेप बनाओगे बहुत ईजी रहेगा जो है। दोस्तों आपको step one step two complete हो चुका है, स्टेप थ्री में आपको बीम मोमेंट जो है आपको फाइंड आउट करना है जो है।
Beam moment. तो दोस्तों यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख सकते हैं जो बीम मोमेंट किस तरह से फाइंड आउट करेंगे। जब बीम मोमेंट आपको ज्वाइंट यहाँ पर कंसीडर करना होगा, जैसे देख सकते हैं बी पर जो है दोस्तों यहाँ पर ज्वाइंट जो बी ए है, ए पर कोई ज्वाइंट नहीं है दोस्तों, और देख सकते हैं यहाँ पर फिक्सेड है जो है। बी पर जो है B B C, B A और बी एफ। बी एफ जहाँ पर देख सकते हैं जो बीम है जो है, यहाँ पर आराम से आप बीम बीम का मोमेंट यहाँ पर से जो है आप इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं जो है, यानी एट ज्वाइंट बी पर हम ले लें। सिमिलरली सब ज्वाइंट पर हम लेंगे जो है एट ज्वाइंट बी, यानी बी पर देख सकते हैं बी ए, यानी अब मोमेंट निकाल रहे हैं तो मोमेंट को दोस्तों हम लोग एम से डिनोट करते हैं जो है, यानी M B A plus M B C, यानी देख सकते हैं ये वर्टिकल है जो है, यानी कॉलम है जो है, यानी कॉलम कॉलम का लिए M B A plus M B C equal to beam. Beam में देख सकते हैं एम बी एफ, यानी M B F is equal to आपका कॉलम हो गया, यानी कॉलम देख सकते हैं आपका एम बी एफ हो गया जो है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर से देख सकते हैं एम बी ए और एम बी सी का वैल्यू हमने ऑलरेडी फाइंड आउट किया था जो स्टेप टू में जो है, एम ए बी या एम बी ए दोनों सेम है जो दोस्तों देख सकते हैं थर्टी सेवन पॉइंट फाइव और ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। दोस्तों आप उस दोनों वैल्यू को, को क्या करना है उस जगह पे पुट कर देना है जो है। अगर दोनों वैल्यू को पुट करेंगे जो thirty seven point five plus twenty two point five जो है, यहाँ पर से आप एम बी एफ का वैल्यू जो है फाइंड आउट कर लेंगे जो है, यानी moment at B F. B F जो है दोस्तों आपका बीम है जो है, यानी आपका वैल्यू आ जाएगा सिक्सटी किलो न्यूटन मीटर जो है। सिमिलरली आपको करना क्या है दोस्तों, एट जॉइंट सी पर लेना है जो है, सी पर भी देख सकते हैं at joint C, at joint C पर लेंगे दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं जो है सी जो है दोस्तों सी बी से भी कनेक्टेड है और सी डी से भी कनेक्टेड है, सी बी और सी डी से कनेक्टेड है जो जो कि कॉलम है जो है, सी बी और सी डी जो है दोस्तों कॉलम है जो है, यानी M C B plus M C D, यानी मोमेंट निकाल ले इसलिए एम ले ले। आप देख सकते हैं यहाँ पर बीम जो है सी जी है जो है, यानी M C G, M C G जो दोस्तों आपका बीम हो गया, इसलिए उसको इक्वल टू के उधर में लिख रहे हैं जो है। नहीं एम बी सी का value twenty two point five निकाला था हमने और एम सी डी का value seven point five, M C D का वैल्यू सेवन पॉइंट फाइव जो है। दोस्तों आपको कुछ नहीं करना दोस्तों, आपको उसको जगह पर पुट कर देना है जो है, यानी twenty two point five plus seven point five equal to M C G जो है, यानी एम सी जी का वैल्यू आपका, आपको दोनों को ऐड करेंगे आपका value thirty kilo newton metre जो है, यानी मोमेंट ऑफ बीम निकल रहा है यहाँ से दोस्तों जो है, यानी सी जी जैसा कि बीम अब डी पर हम लेंगे दोस्तों जो है at at joint of D, at joint D, अगर डी पर आप लेंगे तो दोस्तों डी सी जो है कॉलम है और डी एच जो है दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर जो डी सी कॉलम है जो है, यानी M D C is equal to column जो है, एम डी एच जो है दोस्तों आपका क्या हो गया, ये बीम हो गया जो है एम डी एच। तो एम यहाँ पर दोस्तों हम बीम का मोमेंट फाइंड आउट कर रहे थे, M D M C D या एम डी सी दोनों एक ही चीज़ होता है, जैसा कि हमने पहले seven point five kilo newton find out किया था जो है, यानी M D H, M D H का वैल्यू आपका seven point five kilo newton metre आ गया आपका।
सिमिलरली आपको दोस्तों आपको टोटल ज्वाइंट आप यहाँ पर एक और ज्वाइंट आप देख सकते हैं एट ज्वाइंट जे पर जो है राइट साइड में आप देख सकते हैं एट ज्वाइंट जे है जो है, एट ज्वाइंट जे यानी जे से जो है जे ई जो आपका ये कॉलम है जो यहाँ पर से कॉलम मोमेंट हम लोग फाइंड आउट कर लेंगे। यानी जे से आप देख सकते हैं जे के और जे आई दोनों कनेक्टेड है जो है, यानी M J K plus M J I यानी जो कि कॉलम है जो है is equal to beam. Beam का हम लोग देखेंगे जो है M J E M J F sorry दोस्तों M J F M J K और एम जे आई का हमने वैल्यू फाइंड आउट किया था जो स्टेप टू में जो M J K twenty two point five और एम आई जे जो है thirty seven point five, M I J या एम जे आई दोनों एक ही चीज़ है जो है, आपको वैल्यू पुट कर देनी है twenty two point five plus thirty seven point five is equal to M J F is equal to M J F. यानी दोस्तों आपका एम जे एफ का वैल्यू आ गया जो है, दोनों को ऐड करेंगे आपका वैल्यू जो है सिक्सटी किलो न्यूटन मीटर जो आपका वैल्यू आ जाएगा जो है sixty kilo newton metre. Similarly आप देख सकते हैं आप दूसरा ज्वाइंट में आप देखेंगे जो है के पर joint at joint K at joint K। दोस्तों बहुत ही इजी स्टेप्स है जो है आपको दोस्तों, बस लॉन्ग प्रोसीजर है लेकिन स्टेप्स बहुत ही। के से देख सकते हैं के एल और के जे दोनों जो है ज्वाइंट है जो है M K L plus M K J जो कि कॉलम है जो है is equal to आप देख सकते हैं बीम जो है यानी M K G M K G जो आपका बीम हो गया जो है बीम मोमेंट जो है। जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों एम के एल और एम के जी का वैल्यू हमने फाइंड आउट किया था जो है एम के एल का जो है सेवन पॉइंट फाइव और एम जे के का जो है ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव जो है। अब दोस्तों करना यह है कि दोनों वैल्यू को पुट कर देना जो है, यानी twenty two point five plus seven point five जो है is equal to M K J, यानी एम के जे दोस्तों ये ये बीम का मोमेंट हो जाएगा, यानी यानी मोमेंट ऑफ बीम जो है आपका हो जाएगा दोस्तों, ऐड करेंगे तो थर्टी किलो न्यूटन मीटर जो है। सिमिलरली जो दोस्तों आपको एल के लिए फाइंड आउट करेंगे जो है एल के लिए देख सकते हैं at joint L at joint L L के लिए देख सकते हैं वहाँ पर दो ही कनेक्टेड कॉलम जो है दोस्तों, यानी एल के है जो कनेक्टेड जो है, यानी M L K is equal to beam जो है, बीम जो दोस्तों देख सकते हैं एल एच है जो है, एल एच जो आपका बीम है जो है, जैसा कि हमने जे के का वैल्यू जो हमने एल के का वैल्यू हमने फाइंड आउट किया था जो है, देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर सेवन पॉइंट फाइव जो है, जस्ट उसके जगह पर आपको पुट कर देना है जो है, यानी एम एल एच का जो है वैल्यू निकल गया जो कि जो है बीम का वैल्यू यानी स्पैन एल एच जो है यानी seven point five kilo newton metre जो आपका निकल गया। स्टेप थ्री दोस्तों कंप्लीट हो गया। अब स्टेप फोर में आपको क्या करना है जो है बेंडिंग बीम शियर आपको फाइंड आउट करना है, यानी बीम मोमेंट हमने फाइंड आउट कर लिया, बीम शियर आपको स्टेप फोर में जो है फाइंड आउट करना है जो है। बहुत ही ईजी स्टेप्स है दोस्तों जो है, सिर्फ स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर को फॉलो करें जो है। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों बीम जो है बी एफ है, एफ जी है, सी जी, जी के जो है, यानी दोस्तों हम बीम को जो है जो है एफ से बीम शियर को एफ से डिनोट करेंगे, यानी B F बी एफ और जे एफ और सी जी और जी के जो है, और डी एच और एच एल, ये तीनों जो है दोस्तों ये छः जो है आपका बीम है जो है। दोस्तों देख सकते हैं बी एफ बी एफ और जे एफ के लिए दोनों के लिए डिस्टेंस जो है सेम है जो है बी एफ और एम जे एफ। जो यहाँ पर हम डायरेक्टली दोस्तों निकालेंगे जो, इसीलिए कि यहाँ पर देख सकते हैं जो है बी एफ बी एफ के लिए भी सिक्सटी किलोमीटर मीटर आया था जो है, और जे एफ के लिए भी सिक्सटी किलोमीटर मीटर आया है। लेकिन मैं आपको समझाने के लिए जो है अलग से जो है अलग अलग निकाला था जो है। आप डायरेक्टली भी एम बी एफ और एम जे एफ को भी जो है एक साथ निकाल सकते हैं जो है, लेकिन यहाँ पर आप डायरेक्टली लिख लो क्योंकि प्रोसीजर ज़्यादा लंबा करने की ज़रूरत नहीं है जो है। बी एफ और एफ जे दोनों का वैल्यू ही सेम आएगा जो है, इसलिए डायरेक्टली आप एम बी एफ या एम जे एफ आप अलग अलग करके भी निकाल सकते हैं या फिर डायरेक्टली निकाल सकते हैं, दोनों का वैल्यू सेम ही आएगा जो है। इसके लिए फार्मूला होता है दोस्तों, यानी अगर कोई एक वैल्यू से आप निकाल ले जो है, जैसे कि हम बी एफ से निकाले तो M B F by L B F by two, यानी M by L by two value होता है जो है। यहाँ बी एफ के लिए निकाले तो बी एफ जो है आपको डायरेक्टली जो है बी एफ का वैल्यू देख सकते हैं, हमने फाइंड आउट किया था जो सिक्सटी जो है, और जे एफ का भी सिक्सटी है जो है। अब जे एफ या बी एफ किसी से निकाले दोनों के लिए वैल्यू सेम आएगा जो है। यहाँ पर हम बी एफ से निकाले तो बी एफ का एम बी एफ का वैल्यू जो है सिक्सटी है जो है, और एल एल बी एफ यानी देख सकते हैं यहाँ पर बीम का जो है स्पैन जो है फाइव है, फाइव बाई टू फाइव, यानी देख सकते हैं बी एफ जो है बी एफ का स्पैन जो है यहाँ पर फाइव है जो है, यानी सिक्सटी इंटू टू जो है वन ट्वेंटी बाई फाइव हो जाएगा जो है, सिक्सटी इंटू टू, यानी रिवर्स आप इसको सिंप्लीफिकेशन करेंगे जो है तो वन ट्वेंटी बाई फाइव। तो दोस्तों आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे आपका वैल्यू जो है ट्वेंटी फोर किलो न्यूटन जो है आपका बीम शियर का वैल्यू जो है आपका आ जाएगा जो है। और सिमिलरली आपको देख सकते हैं सी जी सी जी और जी के जो है एम सी जी या एम जी के, यानी यानी shear shear beam of C J और shear beam of K G जो है। दोस्तों दोनों के लिए जो सेम वैल्यू हमने फाइंड आउट किया जो है, और अलग अलग फाइंड करने की जरूरत नहीं, एक साथ ही जो दोनों को दोनों का वैल्यू सेम आएगा जो है, यानी M C J plus L C G L C G by two जो है, यानी M by L by two formula होता है जो दोस्तों जो है, यानी एम सी जी का वैल्यू जैसा कि हमने फाइंड आउट किया थर्टी जो है, और के जी का भी वैल्यू थर्टी देख सकते हैं, दोनों के लिए सेम वैल्यू है जो है, इसलिए अलग अलग लिखने की जरूरत नहीं, एक ही साथ फाइंड आउट कर लिए। एम सी जी का वैल्यू आपका क्या होगा दोस्तों थर्टी हो गया जो है बाई एल सी जी, यानी एल सी जी आप देख सकते हैं, यानी सी जी का स्पैन जो है, यानी जो बीम है जो है बीम का स्पैन फाइव है जो है, फाइव बाई टू, स्पैन भी सेम है जो, इसलिए अलग अलग लिखने की जरूरत नहीं है जो है, यानी thirty into two sixty by five हो जाएगा जो है। आप उसको सिंप्लीफाई करेंगे ट्वेल्व किलो न्यूटन फोर्स जो है आपका वैल्यू आ जाएगा। हम इसलिए दोस्तों डायरेक्टली कर रहे हैं ना, दोनों का स्पैन भी सेम है जो है, और दोनों का हमने मोमेंट जो निकाला है जो है बी मोमेंट भी सेम आया था जो है, इसलिए हम डायरेक्टली फाइंड आउट कर रहे हैं जो। अगर स्पैन अलग अलग रहता है जो है, स्पैन अलग अलग रहता है जो है तो हम अलग अलग फाइंड आउट करते जो है। और सिमिलरली आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर डी एच और एल एच के लिए जो है एम डी एच और एम एल एच, यानी M D H by L D H by two, जैसा कि दोस्तों हमने एम डी एच का वैल्यू फाइंड आउट किया था जो है, देख सकते हैं सेवन पॉइंट फाइव और एल एच का वैल्यू भी सेवन पॉइंट फाइव है, सेम वैल्यू सेम वैल्यू है जो है, क्योंकि डिस्टेंस भी सेम दिया गया है जो है। M D H seven point five by L D H, L D H का वैल्यू जो आप देख सकते हैं जो इस बीम का स्पेन फाइव है, five by two seven point five into two जो है seven point five into two by five, ये फिफ्टीन पॉइंट फाइव हो जाएगा जो है। आप वैल्यू को सिंप्लीफाई करेंगे थ्री किलो न्यूटन जो है आपका वैल्यू आ जाएगा जो है दोस्तों। आप चाहे तो इसको अलग अलग भी फाइंड आउट कर सकते हैं, आपको दोस्तों कंप्लीट होने की कॉम्प्लिकेट होने की ज़रूरत नहीं है जो है। अगर स्पेन स्पेन सेम दिया रहेगा, अगर मोमेंट सेम आया जो है तो उस कंडीशन में जो है एक साथ फाइंड आउट करें जो, अगर नहीं रहे तो नहीं करना है जो है। दोस्तों स्टेप फोर कंप्लीट हो चुका है। स्टेप फाइव में आपको कैलकुलेशन ऑफ एक्सियल फोर्स आपको जो है एक्सियल फोर्स को कैलकुलेट करना है जो है। दोस्तों फ्रेम जैसा कि दिया गया फ्रेम को सिमिलर फिगर जो यहाँ पर बना देना, जस्ट आपने स्पेस इसलिए दिया है ताकि एक्सियल फोर्स को लिख सके। जो एक्सियल फोर्स लिखने के लिए जो आपको स्पेस को आपको छोड़ देना है, जो इस तरह से फिगर जो आपको ड्रॉ कर लेना है। जितना आप देख सकते हैं स्टोरेज दिया गया है वन टू थ्री जो है, वन टू थ्री जो है, तीन स्टोरेज वहाँ भी दिया गया था, तीन स्टोरेज यहाँ भी हमने ड्रॉ किया है जो है। फिक्सेड इंड है जो, फिक्सेड इंड यहाँ भी हमने ड्रॉ कर लिया जो है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बीम सीयर में जो हमने वैल्यू निकाला था एम एम बी एफ और एम जे एफ जो है, तो एम बी एफ और एम जे एफ दोनों पर आप देख सकते हैं वैल्यू जो हमने कितना ट्वेंटी फोर किलो न्यूटन जो हमने वैल्यू निकाला जो है, यानी सीयर का वैल्यू जो है, यानी एम बी एफ पर भी ट्वेंटी फोर और एम जे एफ पर भी ट्वेंटी फोर, यानी अपवर्ड या डाउनवर्ड जो है, जो भी फोर्स उस पर लगे जो है, यानी दोनों को हमको लेना है, एज्यूम करना है। यानी एम सी जी और एम के जी पर हमने ट्वेल्व किलोमीटर फोर्स लगाया था, यानी एम सी जी पर जो है आपका ट्वेल्व हो गया और एम के जी पर भी आपका ट्वेल्व हो गया, अपवर्ड या डाउनवर्ड फोर्स जो है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एम डी एच और एम एल एच, यानी एम डी एच और एम एल एच, यहाँ पर हमने तीन किलोमीटर फोर्स निकाला सीयर का जो है, यानी थ्री किलोन्यूटन जो है इंटू थ्री, और एम एल एच के लिए भी जो है थ्री जो है। उसके बाद दोस्तों आपको करना है क्या है, एक्सियल फोर्स जो आपको फाइंड आउट करना है, रिमेनिंग जो आपका पोर्शन बचा कॉलम पे जो है, जैसा कि हमने बीम पर जो फाइंड आउट कर लिया है एक्सियल फोर्स जो है, आपको कॉलम पे फाइंड आउट करना है। यहाँ पर देख सकते हैं ये कॉलम का जो स्पेस हमने छोड़ा है जो है, यानी सी डी सी बी से ये सब क्या है दोस्तों आपका कॉलम है, यानी आपको अब कॉलम के लिए आपको फाइंड आउट करना है एक्सियल फोर्स को जो है। चलिए दोस्तों आपका देख सकते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल हम ऊपर से यानी टॉप स्टोरी से हमने हम लोग कॉलम में सीयर एक्सियल फोर्स का वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे कॉलम का जो है, यानी सी डी सी डी जो है, C D equal to D H जो है, ये जस्ट आपको A C D equal to D H यानी column column span equal to beam का स्पेन, यानी M C D A C D equal to D H, D H का वैल्यू थ्री था जो है, यानी सी डी का वैल्यू भी थ्री किलो न्यूटन हो जाएगा जो है। सिमिलरली आप देख सकते हैं जो है सी डी सी बी के लिए जो है, सी बी के लिए आप देख सकते हैं, सी बी के लिए जो आपका वैल्यू आ जाएगा एक्सियल फोर्स का जो है C B is equal to, जैसा कि थ्री किलो न्यूटन हमने निकाला थ्री प्लस ट्वेल्व, जस्ट आपको ऐड करना थ्री प्लस ट्वेल्व जो है, थ्री प्लस ट्वेल्व आपका वैल्यू फिफ्टीन किलो न्यूटन जो है आपका वैल्यू आ गया जो दोस्तों, फिफ्टीन किलो न्यूटन जो है, यानी सी बी के लिए आपका वैल्यू क्या होगा दोस्तों फिफ्टीन किलो न्यूटन।
fifteen kilo newton. Similarly आपको दोस्तों आपको करना क्या है बी ए कॉलम के लिए जो है, बी ए के लिए आप देख सकते हैं आपको करना क्या है, बी ए इक्वल टू जो जो हमने फिफ्टीन निकाला है, फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी फोर जो है, फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी फोर यानी axial force of B A जो है, axial force of B A column में fifteen plus twenty four add करेंगे थर्टी नाइन किलो न्यूटन जो आपका ये वैल्यू जो है बी ए के लिए निकल गया जो है। ठीक है दोस्तों। सिमिलरली आपको करना क्या है एल के के लिए निकालना है, एल के इक्वल टू जो है यानी L K equal to L H, L K equal to यानी यानी कॉलम इक्वल टू बीम जो है आपको लिखना है, L K equal to L H, L H का वैल्यू आप थ्री देख सकते हैं, यानी थ्री किलो न्यूटन जो है आपका वैल्यू हो गया। जैसे सिमिलरली ये तीन किलो न्यूटन हो गया जो है। अब उसके बाद दोस्तों आपको के जे के लिए वैल्यू निकालना है जो है, के जे के लिए जो है, के जे के लिए देख सकते हैं दोस्तों कॉलम के लिए थ्री थ्री प्लस ट्वेल्व यानी ट्वेल्व प्लस थ्री या थ्री प्लस ट्वेल्व जो है, ये दोनों को ऐड करेंगे जो है आपका axial force of K J column के लिए निकल जाएगा जो है, यानी थ्री प्लस ट्वेल्व जो है आपका फिफ्टीन किलो न्यूटन दोस्तों आपका वैल्यू आ जाएगा जो है, यानी axial force of K L जो है फिफ्टीन किलो न्यूटन हो गया जो है। सिमिलरली जे आई के लिए axial force of J I, J I के लिए दोस्तों फिर आपको करना क्या है सेम प्रोसीजर जो है फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी फोर जो है, fifteen plus twenty four, fifteen plus twenty four जो है ये आपका जे आई के लिए वैल्यू आ गया आपका थर्टी नाइन किलो न्यूटन जो है आपका एक्सियल फोर्स का वैल्यू हो गया जो है। ठीक है दोस्तों, जैसा कि बी ए के लिए भी हमने थर्टी नाइन किलो न्यूटन हमने वैल्यू फाइंड आउट किया था जो है, देख सकते हैं जो बी ए के लिए जो आपका थर्टी नाइन किलो न्यूटन जो है हमने वैल्यू फाइंड आउट किया था जो है। अब देख सकते हैं अब मिडिल पोर्शन का बचा हुआ है यानी इंटीरियर कॉलम का जो है, यानी H G H G G H G F और एफ ई के लिए जो है। तो दोस्तों आपको इंटीरियर कॉलम का एक्सियल फोर्स फाइंड आउट करने के लिए आपको करना क्या है एच जी, एच जी के लिए आप देख सकते हैं जो है एच और जी, एच और जी के लिए आप देखते हैं थ्री और थ्री जो है, यानी थ्री माइनस थ्री आपका क्या इंटीरियर कॉलम है, इसीलिए हम लोग यहाँ पर माइनस लिखेंगे, ऐड नहीं करते। एक्सटर्नल कॉलम के लिए हम लोग को एक्सियल फोर्स ऐड करना है, इंटीरियर के लिए जो है माइनस करना है, यानी थ्री माइनस थ्री जो है, थ्री माइनस थ्री जो है आपका जीरो हो गया, यानी जीरो हो गया इंटीरियर जो है। फिर आप जी एफ के लिए निकालेंगे जो है, जी एफ के लिए आप देख सकते हैं दोस्तों ट्वेल्व, ट्वेल्व और twelve, twelve minus twelve interior column के लिए माइनस करेंगे जो ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व आपका जीरो वैल्यू हो जाएगा जो। सिमिलरली जो है एफ ई के लिए आपका वैल्यू हो जाएगा, एफ ई के लिए आप देख सकते हैं जो ट्वेंटी फोर जो है, twenty four minus twenty four जो है, twenty four minus twenty four जो है आपका जीरो हो गया जो दोस्तों, ये आपका जीरो वैल्यू हो गया दोस्तों। इसमें ज़्यादा कॉम्प्लिकेट होने की ज़रूरत नहीं, बहुत ही ईजी प्रोसेस है, लेकिन थोड़ा लॉन्ग प्रोसेस है। अब स्टेप बाय स्टेप उसको सॉल्व करना है जो है। फाइव जो स्टेप फाइव का हमने वर्कआउट कर लिया। अब स्टेप फाइव में हम लोग को bending moment diagram find out करना है जो है, जो कि सबसे लास्ट स्टेप है जो, जैसा कि प्रॉब्लम में दिया गया है sketch the bending moment diagram जो है। इस फ्रेम का जो दोस्तों आपको क्या करना बेंडिंग मोमेंट डायग्राम जो है ड्रॉ करना है जो है। जैसा कि दोस्तों हमने कॉलम का मोमेंट फाइंड आउट किया है, बीम का मोमेंट फाइंड आउट किया जो है, ये दोनों मोमेंट से जो हम लोग जो है बेंडिंग मोमेंट डायग्राम ड्रॉ करेंगे जो है। ठीक है दोस्तों, जैसा कि कॉलम मोमेंट में जो हम लोग एट बॉटम स्टोरी पर जो एम ए बी के लिए जो हमने thirty seven point five value निकाला था जो है कॉलम मोमेंट का वैल्यू जो है, यानी एज्यूम कर ले थर्टी सेवन पॉइंट फाइव जो है।
thirty seven point five. यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम जो है यहाँ पर ड्रॉ करना है। सिर्फ M E M E F के लिए जैसा कि हमने seventy five M E F देख सकते हैं जो है सेवेंटी फाइव हमने किया था, सेवेंटी फाइव जो है एज्यूम एज्यूम कर ले जो है, यानी सेवेंटी फाइव जो है यहाँ हो गया जो है। जस्ट आपको बेंडिंग डायग्राम जो है आप ड्रॉ कर ले जो है। इसके बाद M I J M I J के लिए थर्टी सेवन पॉइंट फाइव जो है हमने वैल्यू निकाला था जो है कॉलम मोमेंट, यानी स्टेप टू में आप देख सकते हैं दोस्तों, स्टेप टू से हम लोग यहाँ पर जो है बेंडिंग मोमेंट डायग्राम जो है ड्रॉ कर रहा है जो है। यहाँ पर थर्टी सेवन पॉइंट फाइव हम एज्यूम कर लेते हैं जो यहाँ पर यहाँ पर डायग्राम जो है इसका ड्रॉ करते हैं जो है। सिमिलरली आप देख सकते हैं आप मिडिल स्टोरेज के लिए हमने एम बी सी का वैल्यू निकाला निकाला था जो है, एम बी सी यानी मोमेंट ऑफ बी सी जो हमने निकाला था जो है, देख सकते हैं ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव है जो है। मोमेंट ऑफ बी सी जो है आपका क्या होगा दोस्तों, twenty two point five, twenty two point five. यहाँ पर डायग्राम ड्रॉ कर ले जो है। सिमिलरली जो है एम एफ जी यानी मिडिल स्टोरेज में एम एफ जी का हमने वैल्यू फाइंड आउट किया था जो है दोस्तों forty five kilo newton metre जो है, forty five kilo newton metre assume कर लेते हैं, फोर्टी फाइव ईयर जो है अब देख सकते हैं फोर्टी फाइव जो है यहाँ पर एक डायग्राम जो है ड्रॉ कर दे जो है। सिमिलरली दोस्तों आपको यहाँ पर जो है एम जे के एम जे के लिए ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव हमने वैल्यू निकाला था जो है, यानी ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव जो है एज्यूम कर ले जो ऐसा twenty two point five four J K के लिए, M J K moment at J K के लिए जो है इन ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव यहाँ पर डायग्राम फिर से ड्रॉ कर ले जो है। उसके बाद देख सकते हैं दोस्तों जैसा कि हमने टॉप स्टोरेज के लिए कॉलम मोमेंट हमने फाइंड आउट किया था जो है एम सी डी के लिए सेवन पॉइंट फाइव और एम के एल के लिए सेवन पॉइंट फाइव जो कि एक्सटर्नल कॉलम था जो है, जो कि एक्सटर्नल कॉलम की एम सी डी के लिए दोस्तों आपका सेवन पॉइंट फाइव वैल्यू था जो है, seven point five seven point five और सेवन पॉइंट फाइव यहाँ पर ड्रॉ कर लीजिए दोस्तों। उसके बाद जो है एम के एल के लिए भी सेवन पॉइंट फाइव ही वैल्यू है दोस्तों आपका जो है, यानी सेवन पॉइंट फाइव हो गया आपका सेवन पॉइंट फाइव। यहाँ पर डायग्राम ड्रॉ कर लीजिए। उसके बाद एम जी एच के लिए जो इंटीरियर कॉलम था जो है और एट टॉप स्टोरेज में जो है आप देख सकते हैं फिफ्टीन किलो न्यूटन मीटर जो हमने वैल्यू निकाला था जो है फिफ्टीन एज्यूम कर ले यहाँ पर जो है फिफ्टीन और यहाँ पर डायग्राम जो है ड्रॉ कर ले जो है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यानी bending moment diagram for column के लिए जो है हमने ड्रॉ कर लिया जो। आप दोस्तों आपको स्केच कर देना है इसको जो है, यानी जो भी कॉलम का जो हमने बेंडिंग मोमेंट जो हमने डायग्राम जो यहाँ पर ड्रॉ किया जो है फ्रेम के लिए जो है आप इसको स्केच कर देना है जो है। तो सिमिलरली अब दोस्तों इसके बाद आपको करना क्या है, जैसा कि अब कॉलम मोमेंट हमने निकाल लिया और उसके बाद अब बीम मोमेंट जो कि स्टेप थ्री में हमने फाइंड आउट किया था बीम मोमेंट जो है, बीम मोमेंट देख सकते हैं दोस्तों एम बी एफ के लिए जो है थर्टी है, सिक्सटी है जो, और एम जे एफ के लिए सिक्सटी है जो है, एम बी एफ के लिए भी सिक्सटी और एम जे एफ के लिए भी sixty kilo newton metre M B F दोस्तों देख सकते हैं एम बी एफ के लिए भी सिक्सटी सिक्सटी है जो है, बी एफ को जो बीम है जो है इसके लिए भी सिक्सटी, यहाँ पर भी सिक्सटी एज्यूम कर ले जाए, यानी इसके लिए जो है यहाँ पर एक डायग्राम जो है ड्रॉ कर देना है जो है बेंडिंग मोमेंट डायग्राम जो है।
और सिमिलरली दोस्तों हमने एफ एफ जे के लिए भी जो है सिक्सटी हमने वैल्यू फाइंड आउट किया था जो है बीम मोमेंट जो है, यहाँ पर सिक्सटी जो है जूम कर ले जो है सिक्सटी जो है यानी एम एम एफ जे यानी एफ जे बीम पे जो है। दोस्तों यहाँ पर कॉम्प्लिकेट नहीं होना है, जिस बीम का स्पेन दिया गया उसी बीम पर जो है आपको डायग्राम को ड्रॉ करना है जो है। सिमिलरली आप देख सकते हैं जो यहाँ पर सी जे, एम सी जे और एम के जी दोनों का थर्टी किलो न्यूटन हमने फाइंड आउट किया था जो है, यानी M C G M C G beam पर जो हमने थर्टी किलो न्यूटन का जो हमने थर्टी किलो न्यूटन मीटर जो हमने वैल्यू फाइंड आउट किया था मोमेंट का जो है, यहाँ पर एम सी जी बीम पर जो है थर्टी का जो है डायग्राम ड्रॉ कर लेना जो है। सिमिलरली जो है एम जी के एम जी के लिए भी जो है थर्टी किलो न्यूटन मीटर हमने फाइंड आउट किया था मोमेंट का वैल्यू जो है, यहाँ पर थर्टी जो है यानी जी के जो है, यानी मिनिमम जो आपको क्या करना है यहाँ पर कंडीशन ये है कि जी के बीम को जिस बीम के स्पैन आप ले रहे हैं उस बीम को टच करना चाहिए जो डायग्राम जो है। सिमिलरली जो बीम मोमेंट में आप देख सकते हैं M D H M D H और एम एल एच का वैल्यू जो हमने सेवन पॉइंट फाइव निकाला जो एम डी एच के लिए जो है सेवन पॉइंट फाइव यानी ये seven point five D H पे हो गया जो है। और अब देख सकते हैं यहाँ पर अब कोई अपर स्टोरेज नहीं है जो है, तो उसके ऊपर में हम लोग जो है सेवन पॉइंट फाइव ले लेंगे जो है, यानी ये सेवन पॉइंट फाइव का हो गया जो है। सिमिलरली दोस्तों आपको क्या है, आप यहाँ पर एच एल के लिए जो हमने वैल्यू निकाला था जो है उसका भी सेवन पॉइंट फाइव है जो है सेवन पॉइंट फाइव और अपवर्ड में जो है ये सेवन पॉइंट फाइव मीटर का जो है डिस्टेंस ले लेना है जो है, यानी सेवन उसको डायग्राम को जो है ड्रॉ कर लेना है जो दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं जो है यहाँ पर बेंडिंग मोमेंट डायग्राम में हम लोग ने कॉलम मोमेंट का जो है और बीम मोमेंट दोनों का हमने फाइंड आउट किया जो है और दोनों के लिए ड्रॉ करते जो है। और जहाँ पर कॉलम मोमेंट बीम मोमेंट एक साथ कोलैप्स हुआ जो है दोनों को यानी दो बार जो ड्रॉ करे जो है, यानी देख सकते हैं यहाँ पर भी दो बार है जो है, यहाँ पर दो बार जो आपको यानी लाइन को ड्रॉ कर देना है जो दो बार जो है दोस्तों। सेम प्रोसीजर सब में करना है जो है, ताकि पता रहे कि बेंडिंग बीम मोमेंट और कॉलम मोमेंट दोनों एक साथ है जो है। यहाँ पर आप दोस्तों इसको ड्रॉ कर ले जो है। तो अगर दोस्तों आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और भी एजुकेशनल वीडियोज़ के लिए जो है इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching this video, thank you.